और अब शुरू होने जा रहा है देश का सबसे बड़ा मुकदमा, aap ki adalat. Aap ki adalat में आज हम मुकदमा चलाएंगे जानी मानी पुलिस ऑफिसर kiran bedi पर। Aap ki adalat में आज जनता की ओर से जज होंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के फॉर्मर डायरेक्टर एम बी कौशल और aap ki adalat में जनता की ओर से मुकदमा चलाएंगे जनता के वकील रजत शर्मा।
नमस्कार, aap ki adalat में आपका स्वागत है। Aap ki adalat में हम ऐसे लोगों को पेश करते हैं जो कंट्रोवर्शियल होते हैं, विवादों में घिरे रहते हैं। ऐसे लोग जिनसे जनता सवाल पूछना चाहती है, ऐसे लोग जो खबरों में बने रहते हैं। पेश है आज का मुकदमा aap ki adalat में।
जानी मानी पुलिस ऑफिसर kiran bedi aap ki adalat में हाजिर हो।
जनता की अदालत में मुलजिम भी है, जनता भी है, जनता के जज भी। इससे पहले कि आज का मुकदमा शुरू करें, आज के जज एम बी कौशल की इजाजत चाहेंगे आज की कार्रवाई शुरू करने के लिए।
इजाज़त है, अदालत की कार्रवाई शुरू करें।
और इससे पहले कि इल्जामात और सवालात का सिलसिला शुरू हो, एक नजर डालेंगे kiran bedi के करियर पर।
सुपर कॉप kiran bedi कुछ ही दिनों पहले यूनाइटेड नेशंस से वापस लौटी हैं। वहां kiran bedi peace keeping department में एडवाइजर थीं। kiran bedi को आप भारत की पहली महिला ips officer कह सकते हैं। मैग्सासे अवार्ड पाने वाली एशिया की पहली पुलिस ऑफिसर कह सकते हैं। kiran bedi को दिल्ली में ट्रैफिक सुधारने के लिए भी याद किया जाता है और Tihar Jail में कैदियों को सुधारने के लिए भी जाना गया। kiran bedi पुलिस ऑफिसर हैं, सोशल वर्कर हैं, रिफॉर्मिस्ट हैं, राइटर हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि kiran bedi एक पॉपुलर पुलिस ऑफिसर हैं।
तो मुकदमा शुरू होता है aap ki adalat में। पहला इल्जाम kiran bedi पर।
Aap ki adalat में kiran bedi पर इल्जाम है कि ये विवादों में घिरी रहती हैं।
किरण जी, आपका 33 बरस का पुलिस का करियर मैंने देखा, पढ़ते पढ़ते लगा कि आपका नाम तो विवादों की देवी होना चाहिए। हर कदम पर आपके लिए कोई ना कोई कंट्रोवर्सी खड़ी रहती है।
कौन सी वाली?
1981 में सबसे पहले दिल्ली की जनता ने आपको देखा था जब हर किसी की गाड़ी क्रेन से उठा ली जाती थी।
इसमें कंट्रोवर्सी किस बात की?
वो ज़माना जिसने आपका नाम किरण बेदी कर दिया था।
तो ये कोई कंट्रोवर्सी थोड़ी, ये कोई कंट्रोवर्सी, ये कौन सी कंट्रोवर्सी?
ये विवाद थे, लोगों को लगता था कि इतना सख्त भी नहीं होना चाहिए दिल्ली की जनता के ट्रैफिक के साथ,
हम्म, इतनी बिगड़ी हुई थी, उसका वही इलाज था,
लेकिन आपने देखा फिर से बिगड़ गई है।
तो वापस ड्यूटी पे आना पड़ेगा।
आपको असली कंट्रोवर्सी बताता हूँ।
हाँ,
चंडीगढ़ में जब आपकी पोस्टिंग हुई तो आपने सबसे पहला काम ये किया कि वहाँ पर जो डिस्कोस थे वो बंद करा दिए, कहा इस शहर में कोई नाइट लाइफ नहीं होनी चाहिए।
ओह हाँ, किराए बंद, क्योंकि बहुत बिगड़ रहे थे बच्चे। और, अ, यूनिवर्सिटी है, ये थोड़ी है कि शराबें पिए बारह बजे के बाद और फिर लड़कियां उठाएं और जो मर्जी करें, तो फिर पुलिस ही किस बात की? हम लोग किस लिए हैं? अगर बारह बजे के बाद उन्होंने शराबें पी के लड़कियों को छेड़ना है और उसके बाद मैं उसकी तफ्तीशी करती रहूं, फिर मैं हूँ किस लिए?
लेकिन आपका काम पुलिसिंग करना है या रिफॉर्म करना है सोसाइटी को?
दोनों। मेरा काम है पुलिस भी करना और क्राइम को भी रोकना, और जो चीज़ क्राइम बढ़ाती है, कुछ इसी हर चीज़ की कोई लिमिट होती है। जब आप लिमिट को क्रॉस करेंगे तो पुलिस किस लिए? पुलिस उस लिमिट को बताने के लिए कि ये लिमिट है, इसके बाद आप जाओगे तो फिर Tihar Jail.
किरण जी, लेकिन पुलिस ऑफिसर तो बहुत सारे हैं, क्या वजह है कि आप जहाँ जाती हैं वहीं इस तरह की कंट्रोवर्सीज खड़ी होती हैं?
ये मुझे नहीं मालूम।
आप कई बरस तक यूनाइटेड नेशंस में रहने के बाद वापस लौटी हैं। दिल्ली बार एसोसिएशन के लोगों ने राष्ट्रपति महोदय को एक चिट्ठी लिखी है, उस चिट्ठी की कॉपी मेरे पास में है,
ओह, बड़ी अच्छी बात है, मैंने नहीं पढ़ी, मुझे दिखाओ।
आपने आपको दिखा सकता हूं मैं। ये चिट्ठी उन्होंने राष्ट्रपति को और होम मिनिस्टर शिवराज पाटिल को लिखी है और इसमें उन्होंने कहा कि kiran bedi को दिल्ली पुलिस में वापस किसी कीमत पे नहीं आने देना चाहिए।
किसी कीमत पे।
जो दिल्ली के वकील हैं वो आज तक इस बात को भूले नहीं हैं कि kiran bedi की आंखों के सामने कितनी बुरी तरह उनकी पिटाई हुई थी।
वो सीरियस नहीं है, ये सीरियस नहीं है।
पिटाई सीरियस नहीं थी या इनका चार्ज सीरियस नहीं है?
पिटाई थी नहीं, लेकिन ये लेटर सीरियस नहीं है। I don't think they mean it. I think they like, they would like to see me back. वो अच्छे लोग हैं।
इन्होंने लिखा कि the lawyers have not forgotten the year 1988 when Miss Kiran Bedi was misusing her position as DCP North.
उनको 1988 की बात याद है आज भी। Connive with one municipal corporator who brought thousands of hired persons to attack lawyers in the court premises in order to teach a lesson to them.
वो उन्होंने शब्द मिसयूजिंग लिखा है, शायद वो यूजिंग लिखना था, मिस तो ऐसे ही लिख दिया।
उन्होंने ये भी लिखा है कि these people were protesting against the brutal lathi charge ordered by Miss Kiran Bedi and were demanding inquiry in the same. The Bar Association would like to emphasize that the lawyers even on this date have not forgotten that unfortunate incident and any attempt, इस पर ज़रा ध्यान दीजिए, any attempt to post Miss Kiran Bedi as Commissioner of Police in contravention with the findings of Wadhwa Commission may aggravate the situation. अगर आप दिल्ली पुलिस पे फिर से लौटी तो बलवा हो जाएगा।
कोई बात नहीं, काफ़ी बड़ी पुलिस फोर्स है, उनको संभाल लेगी, क्योंकि कोई इसमें इंटेंशन थोड़ी है, ये तो ड्यूटीज़ हैं। हर ड्यूटी के दो पहलू होते हैं, वो एक यूज़ भी कह सकते हो तो मिसयूज़ भी कह सकते हो। So it's, it's always two faces of the same coin. और हम लोग तो एक ड्यूटी करके दूसरी ड्यूटी पर चले जाते हैं, बेचारे रुके क्यों रहे।
लेकिन उन्होंने तो ये कहा कि अगर आप यहाँ आएंगी तो प्रोटेस्ट करेंगे। उन्होंने होम मिनिस्टर से टाइम मांगा है इस बारे में शिकायत करने के लिए।
तो श-, होम मिनिस्टर साहब सब बहुत शायद बिजी है, उन-, इतना सीरियस नहीं है, I don't think so.
मैंने सुना है कि आपकी पोस्टिंग इसी वजह से रुकी हुई है,
नहीं नहीं, इसलिए वजह से नहीं रुकी, मैं छुट्टी पर हूँ। मैं, अ, इस वक्त एक किताब लिख रही हूँ, मैं किताब का फर्स्ट ड्राफ्ट लिख चुकी हूँ, वो कंट्रोवर्शियल ज़रूर होगा, वो बुक ज़रूर होगी। एक और सब्जेक्ट मिल जाएगा aap ki adalat के लिए दस साल बाद, जैसे मैं आपके पास आई हूँ बारह साल बाद। अक्टूबर में मैं ड्यूटी पर वापस लौट रही हूँ, तो इसलिए नहीं रुकी हुई क्योंकि, अ, ये हैं या कोई और है, इसलिए क्योंकि मैंने छुट्टी एकेडमिक लीव मांगी है ताकि मैं अपनी बुक लिख सकूं, जो कि सारा मेरा यूनाइटेड नेशंस एक्सपीरियंस और ये कंट्रोवर्शियल एक्सपीरियंस मैं लिख सकूं।
तो मानती हैं आप कंट्रोवर्सीज तो हैं,
आपने कहा ना, इसलिए मैं बोल रही हूँ, नहीं तो आप मुझे कन्विक्शन दिला देंगे जज साहब से।
तो आपका नाम फिर kiran bedi के बदले कंट्रोवर्सी देवी कर देना चाहिए।
आप क्यों इनके साथ जोड़ रहे हो? You are Rajat, you are not contra, you are not them, you will change my name.
लेकिन, अ, आपको याद है कि जो 1988 में घटना हुई थी उसके बाद वधवा कमीशन ने आपको इस बात के लिए दोषी पाया था।
See, if you, अगर आप वधवा कमीशन को ध्यान से पढ़ें तो वधवा कमीशन, अ, ने सभी को दोषी पाया था, सभी को, और उसके बाद जो रिकमेंडेशंस जो भी दी थी वो मुझे नहीं लगता इम्प्लीमेंट हुई या एक्सेप्ट हुई। So it is remaining status quo. So government जहाँ कमीशन थी वहीं रुकी हुई, because उन्होंने सभी को दोषी पाया, जो कि मीन्स कोई भी दोषी नहीं।
अच्छा, इतना बता दीजिए, अगर आज फिर से आप दिल्ली पुलिस में जब जाएंगी और एक बार फिर से मौका आएगा तो उसी तरह करेंगी जैसा 88 में किया था, या आज आप बदल गई हैं?
नहीं, बड़े साल हो गए, टेक्नोलॉजी आ गई, जी, ट्रेनिंग नई आ गई, सो एक्सपीरियंस भी नया आ गया।
ये बता सकती है कि kiran bedi के आते ही एक जो टेरर, जो डर लोगों में बैठ जाता था, वो डर वापस आएगा?
किस बात का डर? किस बात का डर?
किसी की गाड़ी उठने का डर, किसी को पिटाई होने का डर।
गाड़ी ज़रूर उठेगी अगर गलत पार्क्ड है। मैं कहा अब भी उठ रही है तभी भी उठेगी, और अगर कोई गलत काम करता है तो वो जेल ज़रूर जाएगा। हाँ, लेकिन जेल से जब वापस आएगा तो उस पर सुधार का भी काम किया जाएगा। ये मेरी नई लर्निंग है जो पहले शायद इतनी ज़्यादा नहीं थी, जो अब हुई है। सो कुछ चेंजेस भी हैं, कुछ अमेंडमेंट्स भी हैं और कुछ कंटिन्यूटी भी होगी।
जनता से पूछते हैं कि कितना विश्वास उनको है आपकी काबिलियत पर।
पुलिस में ऐसा क्यों है कि केवल एक नाम kiran bedi पुलिस से आ रहा है, बाकी लोगों का नाम क्यों नहीं आता? वो out of the box thinking overall police concept में क्यों नहीं है? चाहे वो कैदियों के रिफॉर्म हो या इंदिरा गांधी की गाड़ी को क्रेन से उठाना हो, बाकी लोग ऐसा कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं कि उन लोगों का भी रिकग्निशन या इस तरह का काम हो कि पुलिस कुछ कर रही है, अच्छे लेवल पे कर रही है।
ये तो आपको जवाब देना चाहिए कि बाकी लोग ऐसा क्यों नहीं कर रहे।
बाकियों को बुलाओ aap ki adalat में और उनसे पूछो। How can I answer? But एक चीज़ एक चीज़ जो मेरी बिलीफ है कि हर व्यक्ति जो पुलिस सर्विस में या सरकारी सर्विस में आता है वो अपने दृष्टिकोण से आता है, अपनी क्वालिटीज़ के साथ आता है, अपने एटीट्यूड्स के साथ आता है, अपने बिलीफ्स के साथ आता है, और इस बिलीफ और दृष्टिकोण की डिग्री हर एक में वेरी करती है। शायद बहुत ही अच्छे काम कईयों लोगों के विजिबल नहीं हुआ हो और मेरा ज़्यादा विजिबल हो गया हो, इसलिए शायद आप ऐसे सोच रहे हैं। और मेरा ऐसा विश्वास है कि शायद मेरे से अच्छे अफसरों का, जो मेरे मेरे बड़े अच्छे अच्छे काबिल अफसर और एक अफसर जज साहब भी बैठे, <laughs> ऐसे ऐसे अच्छे काम विजिबल नहीं हुए तो इसलिए आपको नहीं मालूम, तो शायद यही रीज़न हो सकता है। लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि हम लोग सब अपने अपने दृष्टिकोण से आते हैं और अपनी अपनी अप्रोच लेके आते हैं। So maybe this is one of the reason, और आपको उनके काम विजिबल नहीं हो, सो फॉल्ट मेरा नहीं है, ये फॉल्ट मीडिया का है जिन्होंने उनका काम नहीं आपको दिखाया।
aap ki adalat में अगला इल्जाम kiran bedi पर।
aap ki adalat में kiran bedi पर इल्जाम है कि ये मनमानी करती हैं।
किरण जी, आप कह रही थी ना कि बाकी लोग क्यों नहीं विजिबल होते, आप क्यों विजिबल होती हैं। किसी भी आईएएस अफसर से पूछ लो, वो कहते हैं kiran bedi जहां बैठ जाती हैं किसी की नहीं सुनती, जो उनका मन करता है वही करती हैं।
ये गलत नहीं है।
आप इस इल्जाम को स्वीकार करती हैं?
हाँ, करती हूँ, और मेरे जज साहब भी करेंगे क्योंकि मेरे जज साहब सीनियर ऑफिसर थे। कई बारी मैं इनकी बात भी नहीं मानती थी, लेकिन बढ़िया बात यह थी कि जब मैं नई बात मानती थी तो ये मुझे समझने की कोशिश करते थे कि मैं इनकी बात क्यों नहीं मान रही। इसलिए नहीं मान रही कि सर मेरा दृष्टिकोण से समझो, क्योंकि मैं सड़क पर खड़ी हूँ, मुझे मालूम है यहाँ क्या हो रहा है, मुझे मालूम है इसकी टेम्परेचर क्या है, तो प्लीज़ समझो, यहाँ तो मेरे पास आ जाओ और मेरे साथ खड़े हो जाओ, या मेरी बात मानो। तो ये मान जाते थे। <laughs>
लेकिन नतीजा किरण जी ये भी होता था कि किसी एक जगह पर आपको टिक के रहने नहीं दिया जाता था।
हाँ,
मिजोरम में 1990 की बात है, आपको रातों रात बैग उठा के वापस आना पड़ा था दिल्ली।
वो सिचुएशन ऐसी थी कि अगर मैं ना आती तो वहाँ की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत बिगड़ सकती थी और वहाँ की धमकी थी कुछ सेक्शन से कि वो मेरे घर को जला देंगे। तो मैंने सोचा कि मैं वहाँ की डीआईजी रेंज हूँ और डीआईजी रेंज का ही घर जला दें, क्योंकि मैं डीआईजी रेंज हूँ, मैं बैठी रहूँ, मैं देखती हूँ आप क्या कर सकते हैं। तो कोई कोई हम लोग नहले पर दहले की थोड़ी बात है। अगर मेरे हट जाने से वो घर बच जाता है और स्टेट में कर्फ्यू खुल जाता है वगैरह वगैरह, तो समझदारी इससे है कि सो इसलिए मैं अपने आप को हटा भी सकी। So I got out of the scene ताकि वहाँ पर सिचुएशन नॉर्मल सी पे आए।
किरण जी, ऐसा क्या जुनून होना कि जहां आप जाएं वहीं से आपको लौटना पड़े। मैं आपकी किताब में देख रहा था, आपने लिखा कि आपको जब Tihar Jail भेजा गया तो कोई वहां जाना ही नहीं चाहता था, पनिशमेंट पोस्टिंग होती थी।
हाँ, ये सही बात है। जेल को कभी भी कोई भी पुलिस ऑफिसर तकरीबन आज तक नहीं पसंद करता कि नॉर्मल पुलिसिंग से हट के वो एबनॉर्मल पुलिसिंग करे, विच इज़ विद पीपल जो कि सिचुएशन में। सो वह सही बात है, कोई ज़्यादा रुकता नहीं था। दो तरीके के लोग रुकते थे, एक एक वो रुकते थे जो कि दिल्ली में ही रहना चाहते थे क्योंकि वो चाहते थे कि उनकी दिल्ली से बाहर पोस्टिंग नहीं हो, और दूसरे वहाँ बैठना ही नहीं चाहते थे, वह कहीं और सेक्रेटेरिएट के पास बैठना चाहते थे जहाँ चीफ मिनिस्टर भी है, होम सेक्रेटरी भी है, चीफ सेक्रेटरी भी है, तो उनके साथ वहाँ नहीं बैठना चाहते थे। और जब भी उनके पास कोई अधिकार क्षमता होती थी वो अपनी बदली करा लेते थे। सो ये सही बात है कि वहाँ कोई नहीं जाना चाहता था।
और ये भी सही है कि जहां कोई नहीं जाना चाहता था वहां जाने के लिए भी आपको 9 महीने इंतजार करना पड़ा था।
यस, करना पड़ा था।
होम मिनिस्ट्री ने आपको पोजीशन ही नहीं दी थी,
वो होम मिनिस्ट्री बहुत बिजी है, होम मिनिस्ट्री को टाइम लगता है, तो वो बिजी थी और वो मैं इतनी इम्पोर्टेंट नहीं थी, तो अच्छा किया मुझे नौ महीने दे दिया। उसी नौ महीनों में मैंने एक लिखत पढ़त करनी सीख ली।
या होम मिनिस्ट्री ऐसी जगह ढूंढ रही थी जहां वाकई में सजा दी जा सके kiran bedi को।
उसके बाद इतना टाइम नहीं है ढूंढने का। वो तो नौ महीने के बाद चार्टर्ड वो उनके अकाउंटेंट डिपार्टमेंट ने कह दिया था कि आप मुफ्त की तनख्वाह इसको क्यों दे रहे हो, आपको इसको लगाना ही पड़ेगा। तो उस वक्त जेल ही खाली था, उन्होंने ठट करके जेल में लगा दिया।
किरण जी, सच्चाई ये है कि दिल्ली पुलिस में कुछ ऐसे अफसर थे जिन्होंने जानबूझकर आपको आ, कोई पोजीशन नहीं दी।
ये भी सही है कि उस टाइम पर जो ऑफिसर्स वहाँ बैठे हुए थे वह बैठे रहना चाहते थे, क्योंकि वो बैठा बैठे रहना चाहते थे। मेरा और उनका कोई मुकाबला नहीं था, मेरे पास वो ताकत नहीं थी उनको हटवाने की, और ना ही मैं ताकत का इस्तेमाल करती हूँ किसी को हटवाने की। जहाँ बैठता है उसको बैठने देती हूँ। सिर्फ मैं इंतज़ार के लिए तैयार थी।
लेकिन ऐसा नहीं है कि जहां भी आप जाती हैं जो आईएएस अफसर होते हैं उनसे ज़रूर टकरा जाती हैं।
मुझे पता है आप कहाँ आ रहे हैं।
मुझे पता आप कहाँ रहे।
किरण जी, चंडीगढ़ में इकतालीस दिन के
मुझे पता था इन्होंने चंडीगढ़ की बात करनी।
इकतालीस दिन के भीतर आपको आना पड़ा था वापस दिल्ली, क्योंकि आप होम सेक्रेटरी से टकराई थी।
यस, वो वाकई में एक टक्कर थी। अगर मैं समझी हूँ कोई वाकई टक्कर थी तो वो वो थी, क्योंकि उन्होंने within 15 days of my joining as IG IG Chandigarh, 15 days के बीच में एक बड़ी पुरानी 10 साल पुरानी कोई इंक्वायरी के बेस पे उनको सडनली एक मेरे थ्री सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को सस्पेंड कर दिया और मेरे नोटिस में भी नहीं बात थी, क्योंकि मैं अभी पंद्रह ही दिन हुई थी, मैं ना इंक्वायरी जानती थी ना उन्होंने मुझे कॉन्फिडेंस में लिया। और चंडीगढ़ एक छोटी सी पुलिस सर्विस है, उसमें से आप तीन सीनियर ऑफिसर्स को तुरंत सस्पेंड कर दें, और तो भी अखबार में पहले आया कि वो सस्पेंड हो गए। एज आईजी मुझे बाद में बताया गया, और किसने बताया? वही अफसरों ने आके कि मैडम हमको तो सस्पेंड कर दिया गया है। अरे आपको कैसे सस्पेंड कर सकते हैं, मुझे भी तो बताएंगे ना, मैं आईजी हूँ इस, इस, इस फोर्स की जिसने पाँच हज़ार फोर्स को लीड करना है। तो बोले नहीं हम तो सस्पेंड हो चुके। मैं कहा कोई ऑर्डर तो आया नहीं, कोई पता नहीं है। बोले नहीं आने वाला ऑर्डर। सो अखबार में पहले आया मेरे पास, तो उस चीज़ को मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ। ये नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता।
अगर बर्दाश्त नहीं हुआ तो आपने वहां पर पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन करवाए अपनी सपोर्ट में?
नहीं, मैंने कोई पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन नहीं करा। This is not true. जहाँ सच है मैंने बोल दिया, ये सच नहीं है। मैंने कोई डेमोन्स्ट्रेशन नहीं कराया, ना मैं इंटरेस्ट इंटरेस्टेड थी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए। वो तो ओपनली ब्लेटेंट इनजस्टिस था। और अगर इनजस्टिस में अगर मैं अपने फोर्स, देखिए एज एन इंस्पेक्टर जनरल अगर मैंने हर मुश्किल काम अपने ऑफिसर से कराना है, तो जब उनके साथ अन्याय हो तो, तो मैं उनके साथ नहीं खड़ी हूँ, तो फिर मैं हूँ कौन?
लेकिन जब आपके साथ अन्याय होता है तो फिर कौन साथ खड़ा होता है?
हे भगवान, <laughs> ओ ईश्वर। और ऐसे सीनियर अफसर भी तो जो थे, तो सारे सारे एक तो बराबर नहीं होते। मेरे पास बड़े अच्छे अफसर आए, वेद मारवा साहब आए, कौशल साहब बैठे हैं, गौतम कौल साहब थे, पी आर राजगोपाल थे, जे एन चतुर्वेदी थे, आर के अजय राज शर्मा साहब थे, इतने बड़े बड़े अफसर थे।
आप सपोर्ट करने वालों के नाम बता रही हैं, वो लोग कौन थे जब आपको बिल क्लिंटन ने ब्रेकफास्ट के लिए बुलाया तो उन्होंने उस पर रोक लगा दी?
वो पुलिस ऑफिसर ने नहीं रोक लगाई, वो किसी और ने लगाई थी। वो वो
आईएएस अफसर ने, आईएएस के अफसर,
वो पता नहीं, याद नहीं आ रहा कौन सी।
या आप नाम बताने से बचना चाहती हैं?
मैं बच नहीं चाहती क्योंकि वो हाजिर नहीं है तो फिर ठीक नहीं है नाम लेना, क्योंकि जो हाजिर नहीं, अगर हाजिर होते तो आप उनकी बात भी सुन लेते कि ये तो यूजलेस थी, इसको नहीं जाने की ज़रूरत थी, तो बात बराबर हो जाती ना। वो तो या आपने बुला ही नहीं यहाँ, तो फिर मैं उनका नाम नहीं ले सकती।
लेकिन आप ये मानती हैं कि हमारे देश में जो आईएएस के अफसर होते हैं और जो आईपीएस के अफसर होते हैं उनमें किसी न किसी बात पर तकरार रहती है। आईएएस के लोग आईपीएस को आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करते हैं।
हाँ, दोनों तरीके के लोग होते हैं, दोनों का दृष्टिकोण अपना अपना होता है। दैट्स दैट्स ट्रू, क्योंकि हमारी फील्ड फील्ड एक्सपीरियंस ज़्यादा होता है, हम अपनी सर्विस के पुलिस ऑफिसर्स के साथ क्लोजर होते हैं, वह वह एक डिटैच्ड व्यू लेते हैं, वह दफ्तर में बैठ के काम करते हैं, फील्ड को इतना नहीं देखते जितना हम लोग करीब हैं। तो नेचुरली दो दृष्टिकोण हैं, तो टकराव हो सकता है, होता भी है, नहीं भी होता है। सो इसलिए दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं, और हुआ भी मेरे साथ और नहीं भी हुआ।
अब ये बताइए कि आपकी हर पोस्टिंग पर आपका टकराव हुआ, हर पोस्टिंग पर किसने आपको रोकने की कोशिश की, आपने सारे में सरवाइव कैसे किया?
हे भगवान। <laughs> देखो एक बात याद रखना, अगर आप कुर्सी से चिपकू नहीं है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं कुर्सी से कभी चिपकने वाली नहीं बैठी, क्योंकि मैं बेसिकली फील्ड ओरिएंटेड हूँ, मैं कुर्सी की शौकीन ही नहीं हूँ। मुझे कुर्सी तो बल्कि बांधती है, मुझे तो कुर्सी से दूर रहना अच्छा लगता है, फील्ड में ज़्यादा रहना अच्छा लगता है। सो एंड इफ़ यू आर इस इससे चिपकू बन जाओ तो फिर uh, मुश्किल हो जाता है। अगर आप चिपकू नहीं रहो तो फिर कुर्सी पीछे भागती है आपके कि आकर बैठ जाओ।
aap ki adalat में अगला इल्जाम kiran bedi पर।
aap ki adalat में kiran bedi पर आरोप है कि ये सिर्फ अपना गुणगान करती हैं।
किरण जी, जो जेलेसी होती है, जो टकराव होता है, वो इसलिए होता है कि इतना ज्यादा आपका गुणगान होता है मीडिया में तो कोई भी जलेगा देखिए।
तो मैं क्या करूं फिर? What can I do? ये हर चीज दृष्टिकोण है। अगर सेल्फ ग्लोरिफिकेशन ही होती तो आज मेरे पास एक और मेडल होता जो मैंने नहीं लिया था, वो था एशियन ज्योति। एशियन गेम्स के बाद 1982 एशियन गेम्स के बाद, जब याद है आपको ट्रैफिक मैनेजमेंट बहुत अच्छी हुई थी एशियन गेम्स की, किसी को कोई शिकायत नहीं होती, सब अपने तरीके से पहुंच सके, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती, कोई जैम्स नहीं हुए थे। और राजीव गांधी जी ने भी खुद पार्किंग लेवल मांग के लिया था, ये सोचते हुए कि उनकी बारी भी आ सकती है अगर उन्होंने ट्रैफिक रूल्स को वायलेट किया। यहाँ तक everybody was respecting the rules. और उसके बाद कोई, और उसमें मीडिया ने उसको लिखा था कि इट वाज एक्सेलेंट। सो उसके बाद हम सबको मेडल्स के लिए बुलाया गया कि अब आप मेडल लें, तो उसमें मुझे भी मेडल के लिए बुलाया गया था एशियन ज्योति के लिए। तो मैंने कहा था मैंने नहीं, मुझे क्या ये मेडल मेरे लिए है कि ट्रैफिक यूनिट के लिए? तो उन्होंने बोला ये आपके लिए। तो मैंने कहा मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि ये काम अकेला नहीं था, ये तो काम हजारों का था। सो I said ये मुझे नहीं चाहिए, यहाँ ये मेडल देना है तो प्लीज़ सारी ट्रैफिक यूनिट को दीजिए और उन सब होम गार्ड्स को दीजिए और वो तमाम स्टूडेंट्स को दीजिए जिन्होंने खड़े होकर इतनी ड्यूटी की। तो अगर सेल्फ ग्लोरिफिकेशन की होती तो मैं भी खड़े होके मेडल लगाती, वो नहीं लिया।
जब आप Tihar Jail पहुंची तो आपने पहला स्टेटमेंट ये दिया कि ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं किसी जू में आ गई हूं।
हाँ, अच्छा, तो था,
आपने कहा कि यहां इतनी बुरी हालत है।
हाँ,
आपके पहले जितने ऑफिसर्स उस जेल में गए थे, आपने एक स्टेटमेंट से उन सब के काम पर पानी फेर दिया।
वो अनफॉर्चुनेटली उन्होंने कोई काम नहीं किया था, दैट्स ट्रूथ। और I tell you I was polite. अगर मैं, और मैंने गवर्नमेंट को एक भी रिपोर्ट नहीं भेजी जो मैंने वहाँ देखा, मैंने सिर्फ उसको सुधारना शुरू किया था। मैंने किसी के खिलाफ कुछ नहीं लिखा कि यहाँ पर ये, ये कुछ मैंने देखा है,
क्या देखा आपने?
उसमें कुछ भी ठीक नहीं था। क्योंकि जब मैं पहली राइट नाइट पेट्रोलिंग के लिए Tihar Jail में गई थी तो बिल्कुल जू था, कोई हर तरीके के साउंड्स आ रहे थे, कोई जैकॉल जैसा, कोई कुत्ते जैसा, हर तरीके के साउंड्स ही साउंड्स आ रहे थे। तो मैंने उनसे पूछा ये क्या है, ये क्यों सोए क्यों नहीं ये लोग? मेरे दिमाग में भी नहीं सोच सकती थी कि रात को ये सोएँगे नहीं, क्योंकि हम रात को सोते हैं और ये जेल के लोग नहीं सो रहे। तो मैंने उसे अपने, अपने ऑफिसर से पूछा ये जेल के लोग सो क्यों नहीं रहे? बोले मैडम सोए कैसे, ये सारा तो सारा दिन जाग कर नशे करते हैं। मैंने कहा कौन सा नशा करते हैं? बोले हर तरीके का नशा, आप जो भी दे दो उनको उस, उसी का नशा। तो मैंने कहा कौन कौन सा नशा? एक तो जो नशा उनको मिल सकता है जो कि नशेड़ू हैं ही, और यहाँ नशा नहीं मिला तो उनके विड्रॉल सिम्टम्स हैं, उनको थकान टूटन हो रही है, वो दूसरे को नहीं सोने देते। सो यहाँ वो आया जिसको नशा नहीं मिला, और यहाँ दूसरा जो कि कॉम्पोज की गोलियां ही खाई जा रहा है, कफ सिरप है तो कफ सिरप ही पी जा रहा है। सो इधर की भी जो दवाई डॉक्टर देता है वो भी इतनी इतनी सारी लेता है, उसी का नशा। तो हर आदमी यहाँ नशे के टूटने से शोर मचा रहा है, यहाँ आदमी कोई नशा करने से शोर मचा रहा है। तो मैं कि ये कौन सी जगह आ गई? और मुझे पूरा नहीं विश्वास था ये कभी सीधा होने वाला है, ये सोने वाले हैं, मुझे बिल्कुल नहीं विश्वास था। मैं कहा मारे गए, ये तो वाटरलू हो गया, ये तो गर्दन कट गई हमारी यहीं, मैं भी इसी में बैठ जाऊंगी। बट उससे फिर हिम्मत नहीं हारी और हम लोगों ने फिर वहाँ काम शुरू किया और एकदम परिवर्तन शुरू, और वो मेडिसिन जो डॉक्टर्स बांटते थे उन पर काबू किया, फिर पढ़ाया और रात दिन में जगाया, सोने नहीं दिया किसी को, किसी को पढ़ाने में लगाया, भक्ति में लगाया, प्रवचनों में लगाया, और एक दिन फिर सिचुएशन आ गई, वो सोने लग गए। सो पॉइंट इज, जू है तो जू था, जू था। It was all bad, it was stinking, garbage he garbage था जिसको हमने कई महीनों से हटाया ही नहीं था। रोटी जो थी उसमें कीड़े थे। ये सब कुछ हकीकत है, क्योंकि जब मैंने पिटिशन बॉक्स वहां शुरू किया था पहले पहले कि मोबाइल पिटिशन बॉक्स में, उसमें उनसे पूछा था जो लिखना आप लिखो। आज भी मेरे पास वो चिट्ठियां हैं जिसमें लिखा हुआ है कि हमारी दालों में कीड़े थे, वही पोचा बर्तन वाला, उसी में पोचा लगता था, उसी में धुल के फिर उसमें दाल आती थी। मैं कौन सी बात आपको कहूँ, ये फिर चीज़ मैंने लिख दी अपनी बा-, बाद में अपनी किताब में, लेकिन हकीकत ये थी, इतना शुक्र करो एक और कंट्रोवर्सी बनती अगर मैं सारा कुछ रिपोर्ट लिख के भेजती गवर्नमेंट को और पूछती अब बताओ मैं क्या करूं, अब मैं बताऊं, मैंने किसी को ये नहीं कहा अब बताओ मैं क्या करूं, सिर्फ उसको सुधारना शुरू कर दिया, साफ करना शुरू कर दिया, पोछे वाले बर्तन शुरू ठीक कर दिए, स्टेनलेस स्टील के बर्तन लेने शुरू कर दिए, स्टेनलेस स्टील स्टील अथॉरिटी से वो इतने बड़े बड़े ब्यूटीफुल स्टेनलेस स्टील के ड्रम किए, पोचे वाला ड्रम अलग, स्टेनलेस स्टील अलग, दाल वगैरह साफ, सब कुछ साफ, कूड़ा को गार्बेज को हमने मैन्योर बना दिया, किसी को शिकायत नहीं की, सिर्फ काम करना शुरू कर दिया बस। तो ये कंट्रोवर्सी है, काम करना कंट्रोवर्सी।
आपने जेल को आश्रम बना दिया।
बिल्कुल, जेल है ही आश्रम। अगर हम जेल को आश्रम नहीं बनाते तो हम अपनी ड्यूटी ठीक नहीं कर रहे, ये हकीकत है, क्योंकि जेल एक सुधारक जगह है और हम लोग सिर्फ करेक्शनल सेंटर नाम दे देते हैं, लेकिन हम उसको करेक्शन करते नहीं हैं। सो, हमने आश्रम दिया ताकि दिमाग में घुस जाए कि आप यहाँ सुधरने आए हो। So it had an impact name. अब हम कहने लगे तिहार के आश्रम निवासी हो, अब वो कैसे नशे करेंगे, कैसे पिएंगे, आश्रम में ऐसे थोड़ी करते हैं। तो अगर कोई वायलेट करता है तो बाकी उसको पकड़ लेते थे कि अरे तू आश्रम का निवासी ऐसे करता है। सो, उससे एक इम्पैक्ट होने लगा, नाम से इम्पैक्ट होने लगा, लेकिन नाम ही नहीं काम भी था, इधर काम और उधर नाम।
लेकिन हम तो सुनते हैं कि जेल में अब फिर से वही पुराने अंदाज शुरू हो गए हैं। हमने अखबारों में कई बार पढ़ा कि एक बार तेरह कैदी जेल तोड़कर भाग गए, एक बार चार कैदी जेल तोड़कर भाग गए। अगर आश्रम हो गया वहाँ से भागेगा कोई क्यों?
ये बात सही है, लेकिन ये इंसिडेंट्स हुए हैं। लेकिन जेल हमेशा एक चुनौती होती है, जेल में ऐसी हरकत हो सकती है, ज़रा सी भी अनदेखी हो, ज़रा सी भी आंख झपकी हो तो दिस कैन हैपन. सो इसलिए ये रोज़ का बड़ा अलर्ट काम है। सो अगर आश्रम भी कह रहे हैं तो इसका ये थोड़ी मतलब आप सो जाओ, you have to stay alert, और ये रोज़ का रोज़ का काम करना ज़रूरी है। सो ज़रा सी कहीं एक व्यक्ति से भी चूक हुई, एक कांस्टेबल से भी गलती हुई, चाहे बाकी सारे अलर्ट है लेकिन वह नलायक है तो नलायकी हो सकती है। इसलिए अगर आप नाम भी बदलते हैं, रिफॉर्म भी लाते हैं, तो आपको अलर्टनेस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, सिक्योरिटी पर भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। लेकिन मैसेज ये है कि सिक्योरिटी भी रखो लेकिन रिफॉर्म भी रखो, जैसे आजकल है।
एक व्यूअर ने एक चिट्ठी लिखी है आपके लिए, उसमें उन्होंने लिखा है कि kiran bedi से aap ki adalat में इतना ज़रूर कहिए कि जिस तरह से उन्होंने कैदियों को रिफॉर्म किया, वो क्या देश के नेताओं को रिफॉर्म कर सकती हैं?
ये तो बहुत बड़ी बात है, मैं तो बड़ी छोटी सी ऑफिसर हूँ, ये बात मेरे बस की नहीं है। लेकिन हाँ, अगर तिहार चले जाते तो शायद बेटर होता।
<laughs> aap ki adalat में अगला इल्ज़ाम kiran bedi.
aap ki adalat में kiran bedi पर आरोप है कि ये पुलिसिंग पर कम और बाकी चीजों पर ज्यादा ध्यान देती हैं।
किरण जी, मैंने आपके पूरा अगर बायोडेटा की लिस्ट देखूं तो आपने बहुत सारे काम किए हैं। आपने आपको अवार्ड्स मिले हैं, आपने दुनिया भर में जाकर लेक्चर्स दिए हैं, एक एक साल में चार चार कंट्रीज़ का visit किया है।
आप एनजीओ चलाती हैं लोगों की मदद करने के लिए, ऐसा लगता है कि पुलिस अफसर का जो काम होना चाहिए वो छोड़ के बाकी सारे काम करती हैं।
मैंने टू इयर्स की स्टडी लीव ली थी उस किताब को लिखने के लिए, और उस स्टडी लीव में जब मैं तिहार के ऊपर लिख रही थी बुक, तो मुझे ज़रूरत थी सारी कंट्रीज़ को देखने की जहाँ जा सकती थी कि जो मैं लिख रही हूँ क्या ये ओरिजिनल वर्क है कि कहीं और भी ऐसा काम हुआ है। तो इसलिए उन दिनों में मैंने दो साल में दुनिया के दो बारी चक्कर लगाए और मैंने अपनी सेविंग्स भी खर्ची और जो मुझे फेलोशिप से भी पैसा मिला वो भी खर्चा, क्योंकि मेरा मकसद था कि जो मैं लिखूं वो मेरे पास एक विश्वास हो कि वो एक ओरिजिनल कंट्रीब्यूशन है। तो इसलिए उन दिनों में तो मैंने बहुत ट्रैवलिंग की।
किरण जी, ऐसा व्यक्ति जो रिफॉर्म करता हो, जो लेक्चर्स देता हो, उसको पुलिस में नहीं पॉलिटिक्स में होना चाहिए।
क्यों पुलिस में क्यों नहीं हो सकते? ऐसा क्यों आप सोचते हो? आई थिंक और बड़े अच्छे और पुलिस ऑफिसर्स राइटर्स भी हैं। मैंने अभी अभी एक अभी केरला गई थी, वहाँ एक पुलिस ऑफिसर ने एक स्टोरी लिखी थी और उस स्टोरी एक फिल्म का स्क्रिप्ट बन गई।
जनता से पूछते हैं कि उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आपसे, या आप।
बहुत अजीब लगता है जब हम पुलिस फोर्स को देखते हैं, बड़े बड़े पेट निकले हुए, बेल्ट नीचे, बिना कैप के, बीट पर है, लेकिन जितनी शॉप्स होंगी वहाँ रुकेंगे, उनसे वसूली करेंगे। शायद ही कोई ऊपर से लेके नीचे तक ऐसा होगा जो फिज़िकली फिट नज़र आएगा और अपने काम में चुस्त नज़र आएगा।
इसी
ये इम्प्रेशन सिर्फ एक दिल्ली की या किसी मुंबई की नहीं है, पूरे देश की पुलिस के बारे में पब्लिक में ये इम्प्रेशन है।
फिजिकल फिटनेस क्या करेंगे, इनके खाने पीने के भी टाइम नहीं है। सो इसलिए पता नहीं इनको ये नहीं पता होता कि रात का डिनर कब कब होंगे। सो जब भी जो मिले खा लो। सो ना फिजिकल फिटनेस ना इनका कोई time table. This is the truth of the matter. Physical fitness also wants time, और टाइम मीन्स रेगुलेटेड लाइफ। उसको पता होना चाहिए कि मैं दस बजे ड्यूटी पर जाऊं तो मैं छः बजे निकल जाऊं, इसलिए मैं सुबह उठ के योगा कर सकता हूं या फिजिकल फिटनेस कर सकता हूं, शाम को मैं घर पहुंचूंगा खाना खाने के लिए। सो ये नॉर्मल लाइफ नहीं जीते। कभी टेररिस्ट कॉल आ गई तो कभी कोई बंदोबस्त की कॉल आ गई तो वो लगे रहते। इसीलिए तो इस सरकार ने हमारी हमारी कंट्री तेरह महीने की तनख्वाह बारह महीने पर देती है। क्यों? क्योंकि एक तो ऐसा लालच देके उनको लगड़गड़ाती रहती है, चाहे दिवाली है, चाहे दुशहरा है, चाहे कुछ है।
लेकिन किरण जी, इसका इसका ये मतलब तो नहीं हो सकता कि आप हफ्ता लेना शुरू कर दें।
नहीं, मैं दूसरी बात पे आ रही, मैं दूसरी बात पे आ रही, बिल्कुल नहीं। क्यों हफ्ता हफ्ता कभी कोई जस्टिफाइड नहीं है, ये ये गलत है। लेकिन पहली बात भी गलत है, ये भी गलत है। अब हफ्ता क्यों ले रहे हैं? अच्छा, कई जगह वो भूख है, कई जगह वो ग्रीड है, और कई जगह बच्चों की फीस है।
क्योंकि वह स्कूल नहीं है उनके पास, वो उनके बच्चे भी चाहते हैं कि उनको भी रंगीन टेलीविजन मिले, aap ki adalat प्रोग्राम देखने को, रजत जी को देखने को। कितने पास उनके पास कलर टेलीविजन होगा, उसके बच्चे भी चाहते, यह है गलत, आई एम नॉट जस्टिफाइंग। उनकी तनख्वाहें बड़ी छोटी हैं, बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, घर का किराया ही उनके घर की सरकारी। अगर हर पुलिस ऑफिसर को फौजी जैसे अगर हम देखने लग जाएं, अपने फौजी जैसे, और मुझे बड़ा मान है कि हम अपने फौजी की बहुत देखभाल करते हैं, शुक्र है हम किसी की तो देखभाल करते हैं, लेकिन अगर हर सिपाही इस देश में कांस्टेबल, पुलिस कांस्टेबल की देखभाल एक फौजी जैसे करने लग जाएं, तो फिर आप देखेंगे कि कैसे वो बदलता है। हमारे वहां यहाँ वेलफेयर नहीं है, हमारे यहाँ पुलिस में कोई वेलफेयर कॉन्सेप्ट नहीं है। मेरी अपील है, मेरी ड्रीम है, मेरा एक सपना है, मेरी मांग है, मेरी चाह है कि हमारे पास भी एक वेलफेयर बॉडी बहुत बड़ी बने जिसमें हम अपने हर सिपाही और हवलदार और एएसआई सब इंस्पेक्टर की फैमिली की देखभाल कर सकें और डट के उससे काम लें कि देख तेरी फैमिली प्रोटेक्टेड है, तेरी फैमिली लुक्ड आफ्टर है, पढ़ रही है, लिख रही है, लायक बन रही है, सड़कों पे नहीं घूम रही है, तू जा काम कर। मैं आपको गारंटी करती हूँ कि हंड्रेड परसेंट हम उससे बेटर काम देंगे। हमको सिर्फ वेलफेयर का सिस्टम चाहिए और वेलफेयर एक इशू चाहिए, वेलफेयर एक प्रायोरिटी चाहिए। ये मेरा सपना है, ये मैं सपना पूरा देखना चाहूंगी कि हमारा वेलफेयर कॉन्सेप्ट भी बने हमारी सर्विसेज में।
हम उम्मीद करते हैं आपका सपना जरूर पूरा होगा और आपकी आंखों के सामने पूरा होगा। aap ki adalat में आज हमने kiran bedi से सफाई मांगी, उनको लेकर चल रहे विवादों को लेकर। हमने उनसे पूछा आईएएस और आईपीएस अफसरों की तकरार के बारे में, उन्होंने हमें बताया पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में। अब आज की कार्रवाई पर आज के जज एमबी कौशल का फैसला।
इस अदालत की कार्रवाई के दौरान श्रीमती kiran bedi पर कई तरह के आरोप लगाए गए, लेकिन इस बात को मैं बहुत संतोष से कह, कह सकता हूं कि उन्होंने सबका सही और बहुत समझदारी से जवाब दिया, संतोषजनक जवाब दिया। इसमें ख़ास तौर से जो लॉलेस सिचुएशन, महिलाओं की सुरक्षा, वो अपनी मनमानी करती हैं या सेल्फ ग्लोरिफिकेशन, और अंत में जो पुलिस के बारे में उन्होंने पुलिस के वेलफेयर के बारे में कहा वो विशेष, अ, मेंशन करना चाहिए। और सारी कार्रवाई सुनने के बाद मेरा अपना ये नतीजा है कि उन्हें किसी भी आरोप के लिए दोषी नहीं पाया गया और अदालत उनकी सब जवाबों से संतुष्ट।
इस उम्मीद के साथ, इस विश्वास के साथ कि aap ki adalat में kiran bedi ने जो सपना देखा है, जिस रिफॉर्म की बात की है, जिस पुलिस के लोगों की जीवन शैली में सुधार की बात की है, वो सपना जल्दी पूरा होगा। और उस सपने को पूरा करने में हमारा इंडिया टीवी का जो भी कंट्रीब्यूशन होगा वो हम करने के लिए तैयार हैं।
Wonderful, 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 wonderful.
ये वादा आज हम आपसे करना चाहते हैं। अगले सप्ताह फिर मिलेंगे aap ki adalat में एक नया मुकदमा लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।